कि अधियो दोस्तों कि इस वीडियो में हम माई 2021 का पॉलिटी का करेंट अफियर डिसकस करेंगे जिसके टॉपिक होंगे अधिकरण एमपिलर डिसकीम, टीबी एई के प्रमुक कचैन, नए जिले का गठन और राजविधान परिसाथ और लास्ट में हम लोग कुछ क्वेश्चन्स देखेंगे जो इनी टॉपिक से रिलेटेड होंगे पहला टॉपिक है ट्रिबियूनल्स ट्रिबियूनल्स में सबसे इंपोर्टेंट बात ये है कि इसका मूल सम्मिधान में कोई प्रावधान नहीं था इसे स्वरण सिंग समित की सिफारिस पर बैयलेस में समिधान संसोधन अधनियम 1976 द्वारा भाग 14A जोड़ा गया उसी के अंदर दो और उनिचे जोड़े गए एक है 323A और 323B प्रसासनिक अधिकरान गठित करने से संबंदित है और 323B कर संबंदी आयात या निरियात संबंदी या भूम सुधार आदी जैसे कानून बनाने के लिए आदी जैसे मामलों को सुलजाने के लिए अधिकरान गठित किया जाता है 323B के दोरा इन दोनों में अंतर क्या है 323A सिर्फ सेंटरल गवर्मेंट ही यूज़ कर सकती है और 323B सेंटरल गवर्मेंट या कि फिर स्टेट गवर्मेंट कोई भी यूज़ कर सकते है आईए देखते हैं अधिकरान का मतलब क्या है सबसे पहले तो जान लेते हैं कि अधिकरन आया कहां से, अधिकरन ट्रिब्यून सब्द से बना है, जो कि प्राचीन ड्रोम में एक पद होता था, जो मजिस्टेट के उपर निगरानी रखता था, मजिस्टेट मनमानी कारवाई ना कर सकें, नागरिकों को प्रतारित ना कर सकें, अधिकरन होते क्या हैं, अधिकरन एक अर्धनयाइक प्रसास्निक निकाय होते हैं, अब इसमें अर्धनयाइक का मतलब क्या है, अर्धनयाइक का मतलब है, कि वो नयायाले की सक्तियां तो रखते हैं, नयायाले की सक्तियां तो रखते हैं, लेकिन पूर्ण रूप से सक्तिय हैं पूर्ण सक्तियां नहीं हैं वो स्ग squishy मामलों में आप अ मौन भीका सिर्ट एक यह की इनकी आधिकरन की इस्था भी यह कि इन्हें सिविल नयायाले की सक्तियां ना होती हैं यह ना तो न्यायाले हैं और नहीं कारकारी निकाए और अधिकरण की मुख विसेशता ये है कि ये प्राक्तिक न्याय पर आधारित है और प्राक्तिक न्याय किसे कहेंगे प्राक्तिक न्याय वह न्याय जिस पर जिसमें निस्पक्षता समानता वह आउचित ये नहित हों ये तीनों गोर नहीं तो हो उस न्याय को हम प्राक्तिक न्याय कहेंगे आज़े देखते हैं ये चर्चा में हम लोग इसको डिसकस क्यों कर रहे हैं क्योंकि केंद्र सरकार ने अधिकरण सुधार सुबवस्थी करण और सेबा सर्त इध्यदेश 2021 रख्यापित किया है जिसके इंतरगत उन्हें कुछ सुधार किये हैं पहला तो ये है कि उन्हें अनेक अपेलि अधिकरणों को मिला करके उन्हें जो पहले से मौजूद हैं निकाय उन पर इस्तानांतरित कर दिया गया है जैसे फिर्म प्रमारन अपीली अधिकरण को समाप्थी कर दिया गया और एक बदलाव किया गया है कि खोज सह चैन समिती द्वारा अध्यच्छों और सदस्यों की निक्त की अनुसंसा की जाएगी और इस खोज सह चैन समिती किन लोगों से मिलके बनेगी इनके एक अध्यच्छ होंगे जो चीफ जस्टिस आफ इंडिया या की चीफ जस्टिस आफ इंडिया द्वारा नामित कोई सुप्रीम कोट के ही जजज होंगे यहां पे ध्यान रखेगा हाई कोट के जजज नहीं सुप्रीम कोट के जजज ही होंगे खोज सह चैन समीति के अध्यच और सदस्यों में कौन-कौन से कौन-कौन होंगे सेंटरल गवर्रमेंट द्वारा नामित दो सचिव और आसीन या पदावरोई पदावरोई मतलब कि जो रिटायर हो रहे हैं या कि हो चुके हैं अध्यच रिटायर जजज आफ सुप्रियम कोर्ट और रिटायर चीफ जश्टिस आफ हाई कोर्ट इसमें आपको आप संदे सकता है कि retired justice of high court लेकिन high court के normal justice नहीं है chief justice जो होंगे high court के वही इसके सदस्य बनने के योग होंगे कि इसके खोज सहचैन समित के और संबंदित मंत्राले का सचीव भी होगा जिसके पास voting rights नहीं होंगे आई देखते हैं इनका कारकाल क्या होगा अध्यच का कारकाल four year या 70 year जो भी पहले हो जैसे 65 year में मालेजे कोई CGI रिटायर हो गए अब ये इसी साल इसके अध्यच बन गए खोज सहचैन समित के तो ये जब 69 year के हो जाएंगे तब इनको यहां से रिटायर कर दिया जाएगा आजिया कि फिर अगर ये पहले ही 70 year के पूछ जा रहे है अगर इनकी नियुकती इस अध्यच पद पर नियुकती 67 year के एज में होई है तो इनको तीन साल के कारकाल में ही इनको रिटायर कर दिया जाएगा और सदस 4 साल सरसट और 67 year जो भी पहले आएगा उसमें सदस की रिटायर्मेंट एज है और सबसे मुत्पूर्ण बात ये है कि इनके लिए मिनिमम एज 50 year रखी गई है 50 साल से नीचे का कोई आदमी खोज सह चैन समित का सदस या अध्यच बनने के योग नहीं होगा अब देखते हैं भारत में अधिकरणों की अबसेक्ता क्यों है मुख तीन कारण है एक दो तीन पहला है लंबित मामले दूसरा है तौरित नयाई कावितरान और तीसरा है कुछ छेतरों में लागत प्रभावी और प्रभाव साल यह देखते हैं लंबित मामले कैसे भारत में सुप्रीम कोड में 2006 में 40,000 केस लंबित थे और वही बढ़कर 2019 में 60,000 केस हो चुके हैं कहां सुप्रीम कोड में हाई कोड में 2006 में 37,000,000 थे अब 44,000,000 हो चुके हैं 2019 की रिपोर्ट के अनुसर और सबाइडिनेट कोड में यानि की डिस्ट्रिक कोड में 2006 में 50,000 केस केस पेंडिंग थे जो की बढ़कर 2019 में 3.1 करोड हो गए लंबित मामले इतने जादा हैं इस करण से अधिकरण इस्थापित करने की वसक्ता भारत में है और यह तरित नयाय का इसमें नयायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायायाय शाली है जैसे कोई specific case हुआ जैसे कोई प्रसासनिक जैसे एक केंदरी प्रसासनिक अधिकरान है central administrative tribune है इसका काम क्या है प्रसासनिक अधिकारियों उसके संबंदित उनकी नियुक्ति या सेवा सर्तो संबंदित जो भी बिबाद होंगे वो केंदरी प्रसासनिक अधिकरान उनको सुल जाएगा वो एक निश्चित समय सीमा पर अपना काम पूरा कर लेते हैं तो इससे लागत भी जब कोई काम निश्चित समय पर होगा उसकी लागत भी गटेगी और प्रभाव स इलता भी बढ़ेगी देखते हैं अधिकरान की समस्याएं क्या हैं ये लंबित मामले अधिकरान की अवसेक्ता भी है और अब ये इसकी समस्या भी बन चुका है लंबित मामले समस्या कैसे बन चुका है क्योंकि ये हला कि निराकरान की दर तो अधिक है यहां पे आप ये द सदस हैं जो भी अधिकरान इस्तापित किये गए हैं उन पे वर्क लोड जादा है जिस कारण से मामले लंबित हो जा रहे हैं और कारबल की कमी दूसरा कारण क्या है दूसरी समस्य क्या है कारबल की कमी और रिक्त पड़े पद यह जो अधिकरान हैं उन पे फुल चमता से कारण नहीं कर रहे हैं अभी केंदरी प्रसासनिक अधिकरान में टोटल 64 पद हैं जिसमें से 27 तो वेकेंसी हैं अभी भी उसमें तो यह फुल चमता से कार नहीं कर पा रहे हैं अब इसका रिजन क्या है फुल्चमतों से कार्ण कर पाने का ये एक आता है सक्ति का प्रथक करण के सिद्धान्त की उपेच्छा अधिकरण में इनकी पेमेंट संबंधित अनसुविधाओं संबंधित जो भी चीजों की जरूरत होती है उनमें गवर्मेंट हस्तचेप करती है जिससे इनकी प्रक्रिय बाधित होती है और स्वतंद्रता का अभाव ये तो हम देखी चुके कि गवर्मेंट का हस्तचेप इसमें रहता है इनकी नियुक्ति में और सेवा मुक्त करने में आधी चीजों में गवर्मेंट का हस्तचेप रहता है यही अधिकरणों की समझ से आए हैं और इन्हीं का सुझाव सुझाए गए हैं उसमें से सबसे मुख है राश्ट्री अधिकरण आयोग NTC की स्थापना करना नेशनल ट्रिब्यून ट्रिब्यून कमीशन की स्थापना करना इसको सबसे पहले तुप्रीम कोट ने 1997 में 1997 में सुझाव दिया था कि एक राश्ट्री अधिकरण आयोग की स्थापना होनी चाहिए लेकिन अभी तक ये हो नहीं पाया अभी तक लंबित ही है और एक और इंपर्टेंट बात है कि इसका सुझाव किस केस में दिया था सुप्रीम कोट ने एल चंद्रकुमार वर्सिस यूनियन आफ इंडिया और दूसरा सुझा क्या है अधिकरण की पीठ इस्तापित की जाए जैसे कई कुछ सहर हैं वो जैसे सुप्रीम कोट या हाई कोट से दू दरा जिस्तित सहर हैं जैसे आप कोई भी उत्तर पूर्वी उत्तर पूर्वी छ अधिकरण केस ही रेजिस्टर नहीं करते हैं वो अधिकरण की पीठ जगय जगय पर इस्तापित की जाए यहांada कोट हों कम से कम वहां तो अधिकरण की पीठ इस्तापित हो ही और तीसरा है समय बद्ध सिकायत निवाराण तंत्र समय से उनकी सिकायत को निवाराण किया जाए और योग कारवल जो कि हम पहले भी देख चुके हैं उनकी समस्याओं में तो योग कारवल की नियुक्ति यथा संभव की जाए अलर टॉपिक है MP-led scheme Member of Parliament MP-led scheme संसाथ सदस इस्थानी छेत्र विकास योजना इस योजना के तहट प्रतेक संसथ सदस्यों को पाच करोड रुपय हर वर्स दिये जाते हैं अब वो चाहें लोग सभा के संसाथ सदस्यों या राजसभा के क्यों दिये जाते हैं क्यों कि ता कि ये संसदी निर्वाचन छेतर में इस्थानी इस्थाई सामुदाइक परिसंपतियों का सरजन कर सकें और इस्थानी सामुदाइक परिसंपतियों में क्या क्या आएगा प्राथ मेक्सिक्छा, पेजल, सच्छता वा स्वास्त कौन इसके लिए अनुसंसा कौन कर सकता है MP LED स्कीम के तहद यह जो पाच करोड उपे मिलने वाले हैं इनके लिए कौन अनुसंसा करेगा और वह कहां इन्वेश्ट कर सकता है उन पैसों को लोग सभा सदस करेगा जब अनुसंसा तो वह अपने इन ही निर्वाचन छेतर पर अपने ही निर्वाचन छेतर के अंदर वह इन्वेश्ट कर सकता है और राजसभा जिस राज से चुन के आया है वह उधर पाच करोड उपे इन्वेश्ट कर सकता है पर यह और लोग सभाव वा राज सभा के मनुनीत सदस पुरे देश में कहीं भी MPLAD scheme के तहट प्राप्त पैसों को संपारी संपत्ति के स्रजन में लगा सकते हैं अब एक महतपूर्ण बात आती है कि लोग सभाव वा राज सभा के निर्वाचित वा मनुने दोनों सदस्यों को जितना भी उने अनुसंसा की है उसका कम से कम 15% अनुसूचित जाती निवास छेत्रों को और साड़े साथ परसेंट अनुसूचित जन जाती निवास छेत्रों को अनुसदान को अनुसदान देना पड़ेगा जैसे अगर किसी एक पर्टिकुलर एयर में किसी संसदने एक करोड रुपए परिसंपतियों के स्रजन के लिए अनुदान मागा तो उसको एक करोड में से 15 लाख रुपए अनुसूचित जाती छेत्रों में और साड़े साथ लाख रुपए अनुसूचित जन जाती छेत्रों में परिसंपतियों के स्रजन के लिए निवेस करना होगा और ये MP-LED स्कीम प्राक्तिक आपदाओं में भी उप्योग किया जा सकता है लेकिन इसकी लिमिट है कितनी मैक्सिमम एक करोड रुपए और ये non-lapsible fund है जो कि शेस बच जाएगा तो अंगले साल इसको यूज़ किया जा सकता है ये labs नहीं होता है MP-LED की देखते हैं समस्याएं क्या है सबसे बड़ी समस्या है इस्थाने सरकारों की वी पेच्छा सांसथ जो होते हैं वो बिना किसी सर्वे के कोई भी योजना के लिए आवंटन कर देते हैं वो इस्थाने सरकार पंचायतों से कोई सलाह मसरा नहीं लेते हैं और आवंटित निधी का पूर्ण उपयोग नहीं हो पा रहा है अभी तक टोटल 16% निधी का ही यूज हो पाया है और स्रजित परिसंपतियों की निन निस्त्री गुर्वत्ता जिसका रीजन है ब्रहष्टाचार ब्रहष्टाचार का रीजन अपरयाप्त निगरानी और अपर बत्ता उनकी निम्न होगी और संसदों में जाग रुकता हुआ सामनजस की कमी है जैसे एक केस आया था कि एक लोगसभा के निर्वाचित संसद ने कि अपने संसदी छेतर के लिए कुछ पैसे अवंटित करवाए और वहीं उसी छेतर के लिए राजसभा में उसी काम के दिए उतना ही पैसा अवंटित करवा लिया अब पैसें का क्या होगा यही सामनजस की कमी है इसका समाधान यही है कि सामनजस बढ़ाया जाए निकरानी बढ़ाई जाए परिसंपत्यों की गुरवत्ता बढ़ाई जाए अपबे कम किया जाए पंचाइटीरा संस्ताओं की स्कूल बनी की नहीं स्कूल में बच्चे आ रहे हैं की नहीं आ रहे यह होता है उसका प्रभाव आकलन उससे उन जो स्कूल का स्रजन हुआ उससे उस छेतर के लोगों का जीवन इस तर में क्या बदला हुआ यह होता है प्रभाव आकलन जो कि सबसे महत्पून पहलू है तिसरा टापिक है CBI के प्रमुका चैन यह नूज में से लिए था क्योंकि अभी सुप्रीम कोट ने शरी अभी एक समित समित गठित की गई थी जिसके अध्यच प्रधान मनते थे इस समित का काम क्या है कि CBI के प् हो अध्यच इसका PM होगा CBI के प्रमुका जब चैन के लिए जो समित गठित की जाएगी उनके अध्यच PM होंगे और दोस अध्यचियों में से एक चीप जेश्टिस आप इंडिया और दूसरा लोग सभा में विपच्छ का नेता और यह कार्मिक लोग सिकायत और पिंसन मंत राले के अंतरगत आता है चौतर टॉपिक है नए जिले का गठन नए जिले का गठन या उसके नाम में परिवर्तन नहीं सुरी नाम में परिवर्तन नहीं जिले का गठन या उसकी सीमाओं में परिवर्तन या उसे समाप्त करना समाप्त करके किसी अन जिले में मिला देना य राज सरकारों के पास वह अपने कारकारी आदेश द्वारा या राज विधान सभा द्वारा पारित कोई भी अधिनियम से ने जिले का गठन या उसका समापन कर सकता है लेकिन नाम जब बदलना होगा तो उसे अन्नमंत्रालियों से या एजन्सियों से एनोसी लेना आवस्यक होता है जिले का नाम बदलने के लिए वो कारकारी आदेश के द्वारा कोई भी राज सरकार कारकारी आदेश के द्वारा नाम नहीं बदल सकती जैसे MP में MP में एक भोपाल के पास एक स्टेशन था हभीब गंज हभीब गंज उसका नाम बदल के रानी कमला पती कर दिया गय कर दिया गया इसके लिए इनको अन्मंतरालियों से एनुसी लेना पड़ा है पाच्वा टापिक है राज बिधान परिशत ये चर्चा में इसलिए है क्योंकि पाश्चिम बंगाल की मंत्री मंदल ने पाश्चिम बंगाल बिधान सभा परिशत के गठन हेतु प्रस्ताव को स् राज बिधान सभा विशेश बहुमत से ये याद रखिएगा राज बिधान सभा विशेश बहुमत से प्रस्ताव पारित करती है कि संबंधित राज में विधान मंडल परिशत का गठन या समापन या उत्सादन करना है उस हे तो प्रस्ताव पारित करती है वह प्रस्ताव फिर संसद जाता है संसद में संसद विधान परिशत के स्रजन या उत्सादन का स्रजन या उत्सादन का प्रस्ताव पारित करके उसे सजित या उत्सादित कर सकती है और यह किस के तहत संसद करती है अनुछेद 16 169 राज विधान परिशत के इस रजन के लिए अनुच्छद 169 जिम्मेदार है विधान परिशत और विधान सभा में अंतर क्या आईए देखते हैं विधान परिशत के लिए मिनिमम एज 30 वर्स निरधारित की गई है और विधान सभा के लिए 25 वर्स सदस्यों का वन थर्ड तोटल सदस्यों का वन थर्ड या मिनिममम 40 सदस विधान परिशत में होने चाहिए या कि और विधान सभा में मिनिममम 60 और मैक्सिमम 500 इसमें ज्यादा ज्यादा 500 सदस हो सकते हैं और कम से कम 60 सदस विधान सभा में और विधान परिशत में कम से कम 40 या टोटल सदस्यों का वन थर्ड धन विध्यक ये न तो प्रस्तुत कर सकते हैं न संसोधित कर सकते हैं नहीं अस्विकार कर सकते हैं विधान परिशत के सदस लेकिन विधान सभा में प्रस्तुत भी कर सकते हैं संसोधित भी कर सकते हैं और उसे स्विकार या अस्विकार वो तो उनका मैटर है परिशद बजट में चर्चा मागों पर मतदान नहीं कर सकते चर्चा कर सकते हैं पर मागों पर मतदान नहीं कर सकते और लेकिन विधान सभा में मागों पर मतदान तो विधान सभा का विशे शादिकार होता है राष्ट पती के चुनाओं में विधान परिशद के सदस से लेते हैं दिल्ली और पुडुचेरी के निर्वाचित सदस भाग लेते हैं राष्टपती के चुनाओं में प्रेसिडेंट के इलेक्शन में आयव इन से रिलेटेट कुछ क्वेश्चन मैंने बनाए हैं आप इनको सॉल्व करिए पहला क्वेश्चन है अधिकरन से संबंधित कथनों पर ध्यान दे अधिकरन अर्द नियाईक प्रसासनिक निकाय हैं पहला कथन है दूसरा है अधिकरन प्राक्तिक नियाईके सिध्धान्त द्वारा निर्देशित होते हैं तीसरा कथन है राष्ट्री अधिकरन आयोग की इस्थापना अनुच्छे 323-A द्वारा 1997 में की गई थी और चौथा है अधिकरन की इस्थापना की अनुच्छा फोज सह चैन समित द्वारा की गई है इनमें से आपको सही विकल्प चुमना है विकल्प है ये आप इनके एंसर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा अभी कुश्चन इनको देख लेते हैं MP-LED स्कीम से संबंदित कुश्चन है पहला कतन है MP-LED योजिना के तहट प्राप्त निदिको संसत सदस्यों दारा OBC निवास छेत्रों, SC निवास छेत्रों वा ST निवास छेत्रों के लिए कम से कम क्रमसह 27%, 15% और 7.5% धनरासी अनुश्चन सा आवस्यक होती है पहला कतन है, दूसरा कतन है, राज विधान परिशत के गठन के लिए संबंदित राज विधान सभाद्वारा इस हेत्व साधारन बहुमत से प्रस्ताव पारित करना आवश्यक होता है इनका साब को सही विकल्प चुनना है, विकल्प रहे ये थर्ड कोस्चन है, राज विधान परिशत से संबंदित कतनों पर विचार कीजिए, राज विधान परिशत का सदस्य बनने के लिए अधिक्तम आयू 30 वर्स निर्धारित की गई है दूसरा कतन है, राज विधान परिशत के सदस्य राष्ट पती के चुनाओं में भाग नहीं ले सकते आपको इनमें से सही विकल्प चुनना है, का खा गा गा जो भी एंसर हूँ, आप कमेंटर बॉक्स में एंसर दे